हेलो, आप सभी कैसे हैं? अभी इस video में हम step by step B A S O four का molecular mass calculate करेंगे। तो आप इसका नाम जानते हैं, क्या होता है इसका नाम? Barium sulphate. तो दोस्तों यहाँ पर सर्वप्रथम आपको क्या पता होना चाहिए, देखिए molecular mass क्या रहता है, एटॉमिक मास का सम होता है। यानी यहाँ पर जो आपके एटम है, जैसे बेरियम है, सल्फर है, ऑक्सीजन है, इनके एटॉमिक मास कितना होता है ये आपको पता रहना चाहिए। तो बेरियम के लिए आप जानते हैं कितना रहता है आपका, एक सौ सैंतीस रहता है, और सल्फर के लिए बत्तीस, ऑक्सीजन के लिए सोलह। अब molecular mass क्या आ जाएगा, देखिए ध्यान से देखना, बेरियम कितना है आपका एक ही है तो ये आ गया एक सौ सैंतीस। सल्फर कितना है, एक है और एक का कितना है बत्तीस। उसके बाद एक ऑक्सीजन का कितना है सोलह, कितने ऑक्सीजन है, चार ऑक्सीजन है तो गुणा चार हो जाएगा। तो यहाँ से आपके पास कितना आ गया, एक सौ सैंतीस प्लस बत्तीस और ये चौंसठ, इनका सब का टोटल किया तो ये हमें मिल रहा है टू थर्टी थ्री। और इसको हम किस में लिखते हैं, अपना ग्राम मोल में लिखते हैं। तो इस तरीके से हमने अपना step by step barium sulphate का molecular mass calculate करना सीखा। ये video आपको कैसा लगा नीचे कमेंट कर बताएं।